दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि मैं क्या सोच रहा हूं। मैं सिर्फ यही सोच रहा हूं कि इस बार जो एक्स ग्रुप का एग्जाम है उसको कैसे क्लियर किया जाए। फिजिक्स को लेकर अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपके लिए लेके आ रहा हूं 3000 प्लस क्वेश्चन की प्रैक्टिस सीरीज, वो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर। अब की बार होगी कट ऑफ पार। देखिए, ये जो सीरीज रहने वाली है इसमें आपके थियोरेटिकल क्वेश्चन, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस और साथ ही साथ अगर हम बात करें न्यूमेरिकल, जो आपकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम रहती है। दोस्तों, एक्स ग्रुप में फिजिक्स की जो इंपॉर्टेंस है वो आप इस तरह से समझ सकते हैं कि कट ऑफ के मामले में सबसे कम कट ऑफ फिजिक्स की ही जाती है, क्योंकि पेपर का जो लेवल होता है वो थोड़ा सा हायर ऑर्डर थिंकिंग का बनाया जाता है। तो अगर आप इस बचे हुए एक महीने में अपनी फिजिक्स को इंप्रूव करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपको इतनी प्रैक्टिस मिले कि कोई भी क्वेश्चन आपसे ना बच पाए, तो आप हमारे साथ जुड़ें। आपके बहुत सारे सवाल रहते हैं कि सर मैं फिजिक्स को याद करता हूँ, भूल जाता हूँ, न्यूमेरिकल मुझसे नहीं होते, थ्योरी वाले क्वेश्चन तो मैं आसानी से बना लेता हूँ। तो इन सारे सवालों का जवाब मैं आपको दूंगा। एक बार हमारे प्रैक्टिस सेशन को ज्वाइन कीजिए, जहां पर क्वेश्चन रटाए नहीं जाते, सिखाए जाते हैं और समझाए जाते हैं। थ्योरेटिकल क्वेश्चन को सीधा टिक कर देना और ये कह देना कि इसका आंसर ए है, इसका आंसर बी है, ये हुई पुरानी बात। अगर आप थ्योरेटिकल क्वेश्चन को भी एक अप्रोच के साथ सीखना चाहते हैं तो आप जुड़िए हमारे साथ। मैं आपको इतने क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाऊंगा कि जब आप कंप्यूटर की स्क्रीन पर एग्जाम देने जाएंगे और क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो हमने आपको ना करवाया हो। जी हाँ, इतने कॉन्फिडेंस से मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये 3000 क्वेश्चन को इस तरीके से समेटा गया है कि पुरानी जो शिफ्ट हो चुकी है, बच्चों के जो रिव्यूज हैं और पुराने जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं और जो आने वाले क्वेश्चन हैं या जिनकी संभावना बहुत ज्यादा है, उन सब का कलेक्शन मेरे पास है। तो अगर आप चाहते हैं कि इसी बार आपकी कट ऑफ हो जाए पार, तो जुड़िए मेरे साथ लाइव क्लास में। मैं इंतजार करूंगा लाइव क्लास में आपका।